आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे हिंदी सौ अंक की। तो आज मैं आपको 60 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा जो कि आपके एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो एक एक क्वेश्चन को बढ़िया से समझिएगा और बिल्कुल याद करते चलिएगा। और एग्जाम से पहले ये जो मैं क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ बिल्कुल याद हो जाना चाहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला आपका प्रश्न है कि जूठन क्या है। पहला आपका प्रश्न है कि जूठन क्या है, तो आंसर हो जाएगा आत्मकथा। दूसरा आपका प्रश्न है कि जे कृष्णमूर्ति की रचना कैसी है, तो आंसर हो जाएगा शिक्षा शास्त्र। पहला आपका प्रश्न था कि जूठन क्या है, तो आंसर है आत्मकथा। दूसरा प्रश्न, जे कृष्णमूर्ति की रचना कैसी है, तो शिक्षा शास्त्र। तीसरा आपका प्रश्न है कि आर्ट ऑफ कन्वर्सेशन कहाँ के लोगों में सर्वाधिक प्रचलित है, तो आंसर हो जाएगा Europe. Art of conversation very very important, याद रखिएगा। चौथा आपका प्रश्न है कि गांव का घर शीर्षक कविता के कवि कौन है, तो आंसर हो जाएगा ज्ञानेंद्रपति। गांव का घर शीर्षक कविता के कवि कौन है, तो ज्ञानेंद्रपति। पांचवा आपका प्रश्न है कि सौ अजान एक सुजान शीर्षक उपन्यास के लेखक कौन है, तो आंसर आपका हो जाएगा बालकृष्ण भट्ट जी। छठा आपका प्रश्न है कि बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, यह किसने कहा है, तो आंसर हो जाएगा बेन जॉनसन। छह नंबर आपका प्रश्न है कि बोलने से मनुष्य के रूप का साक्षात्कार होता है, यह किसने कहा है, तो आंसर हो जाएगा बेन जॉनसन। सातवां आपका प्रश्न है कि बिस्नी कौन है। सातवां प्रश्न बिस्नी कौन है, तो आंसर हो जाएगा मानक की माँ। आठवां आपका प्रश्न है कि अज्ञेय का पूरा नाम क्या है, तो आंसर हो जाएगा सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं। नौ नंबर आपका प्रश्न है कि अज्ञेय का जन्म और निधन बताना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जन्म सात मार्च उन्नीस सौ ग्यारह, निधन चार अप्रैल उन्नीस सौ सतासी। दसवां आपका प्रश्न है कि नामवर सिंह का जन्म कब हुआ था, तो आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी। ग्यारह नंबर प्रश्न, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की नज़र में बालकृष्ण भट्ट क्या थे, तो आंसर हो जाएगा साहित्य के एडिशन। ग्यारह नंबर प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल की नज़र में बालकृष्ण भट्ट क्या थे, तो आंसर हो जाएगा साहित्य के एडिशन। बारह नंबर प्रश्न, लोकनायक शब्द किसके लिए आया है, तो आंसर हो जाएगा जयप्रकाश नारायण जी के लिए लोकनायक शब्द।
तेरह नंबर आपका प्रश्न है कि ब्रज राजकुंवर कौन है? तो आंसर हो जाएगा कृष्ण जी। चौदह नंबर प्रश्न, सूर सागर के रचनाकार कौन है? तो आंसर हो जाएगा सूरदास। ये तो बिल्कुल इजी है, आपको याद हो गया। पंद्रह नंबर, कड़बक में कौन बात पाई जाती है? तो आंसर है प्रेम की महिमा। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि कड़बक में कौन बात पाई जाती है? तो आंसर है प्रेम की महिमा। सोलह नंबर, नामवर सिंह के गुरु कौन थे? तो आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। सोलह नंबर प्रश्न, नामवर सिंह के गुरु कौन थे? तो आंसर हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। सत्रह नंबर, हंसते हुए मेरा अकेलापन हिंदी साहित्य की कौन विद्या है? तो आंसर हो जाएगा डायरी। अठारह नंबर प्रश्न, हार जीत कैसी कविता है? तो आंसर हो जाएगा गद्य कविता। उन्नीस नंबर, वो सदानीरा निबंध किस नदी को आधार बनाकर लिखा गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो आंसर हो जाएगा गंडक नदी। वो सदानीरा निबंध किस नदी को आधार बनाकर लिखा गया है? तो आंसर हो जाएगा गंडक। बीस नंबर आपका प्रश्न है कि जायसी किस कालखंड के कवि हैं? तो आंसर हो जाएगा भक्ति काल। इक्कीस नंबर ट्वेंटी वन, संत तुलसीदास कैसे कवि हैं? तो आंसर हो जाएगा छायावादी। ट्वेंटी टू, गैंग्रीन क्या है? यह शब्द किस कहानी में जिक्र है? आपको बिल्कुल मालूम है गैंग्रीन एक बीमारी है और यह शब्द रोज कहानी में आया है। ट्वेंटी थ्री, बालकृष्ण भट्ट का निधन कब हुआ? तो आंसर हो जाएगा बीस सात उन्नीस सौ चौदह ईस्वी। ट्वेंटी फोर, वो सदानीरा शीर्षक निबंध किस पुस्तक से लिया गया है? तो आंसर हो जाएगा बोलते क्षण। ट्वेंटी फाइव, आषाढ़ का एक दिन नाटक किसने लिखा है? तो आपका आंसर हो जाएगा मोहन राकेश। ट्वेंटी सिक्स, प्रगीत और समाज शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? तो आंसर हो जाएगा नामवर सिंह जी। ट्वेंटी सेवन, लेखक मलयज का मूल नाम क्या था? तो आंसर हो जाएगा भरत जी श्रीवास्तव। ट्वेंटी एट, तिरिक्ष कहानी है तो जादुई यथार्थ। ट्वेंटी नाइन, जयप्रकाश नारायण के गांव का क्या नाम था? तो आंसर हो जाएगा सीताब दियारा। तीस नंबर एक, रघुवीर सहाय का जन्म कब हुआ था? नौ दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी। तो ये आपका हो गया थर्टी क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी वन आपका है कि भक्तमाल क्या है? तो आंसर हो जाएगा भक्त चरित्रों की माला। थर्टी टू, नाभादास का स्थायी निवास कहाँ था? तो आंसर हो जाएगा वृंदावन। थर्टी थ्री, तुलसीदास का जन्म स्थान तो राजापुर बांदा। थर्टी फोर, पार्वती मंगल किस कवि की रचना है? तो आंसर हो जाएगा तुलसीदास जी। थर्टी फाइव, सूरसागर किस शाखा के कवि थे? तो आंसर हो जाएगा कृष्ण भक्ति शाखा के। थर्टी सिक्स, पद्मावत किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी जी की।
थर्टी सेवन, झरना, आंसू और लहर किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद की। थर्टी एट, जन जन का चेहरा एक शीर्षक कविता के रचयिता कौन है? तो गजानन माधव मुक्तिबोध जी हैं। Very very important. Thirty eight. Thirty nine, अधिनायक शीर्षक कविता के रचयिता रघुवीर सहाय जी हैं। चालीस नंबर आपका प्रश्न है कि जे कृष्णमूर्ति क्या करते थे? तो आंसर हो जाएगा बोलते और लिखते थे। फोर्टी वन, मोहन राकेश के बचपन का क्या नाम था? तो आंसर हो जाएगा मदन मोहन गुगलानी। फोर्टी टू, कुरड़ियों का शब्द का अर्थ क्या होता है? तो आंसर हो जाएगा कूड़ा फेंकने की जगह। फोर्टी थ्री, धांगड़ शब्द का अर्थ ओराव भाषा में क्या होता है? तो भाड़े का मजदूर। फोर्टी फोर, प्रेम की पीर के कवि कौन है? तो आंसर हो जाएगा जायसी जी। फोर्टी फाइव, सूरदास किस भाषा के कवि हैं? तो आंसर हो जाएगा ब्रज भाषा। फोर्टी सिक्स, तुलसीदास का बचपन का क्या नाम था? तो आंसर हो जाएगा राम बोला। फोर्टी सेवन, नाभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? स्वामी अग्रदास जी। फोर्टी एट, भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? तो आंसर हो जाएगा राजा रुद्र शाह ने। फोर्टी नाइन, तुमुल कोलाहल कलह में किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा जयशंकर प्रसाद जी की। पचास नंबर आपका है, पुत्र वियोग किसकी रचना है? तो आंसर हो जाएगा सुभद्रा कुमारी चौहान जी का। फिफ्टी वन, अधिनायक किस कवि की रचना है? तो आंसर हो जाएगा रघुवीर सहाय की। फिफ्टी टू, बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता और बिना लड़े सिपाही, यह पंक्ति किस कहानी में है? तो आंसर हो जाएगा उसने कहा था। फिफ्टी थ्री, नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो आंसर हो जाएगा अर्धनारीश्वर। फिफ्टी फोर, एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन है? तो भगत सिंह जी हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पचपन नंबर, सिपाही की माँ एकांकी में बिस्नी चरपाई के पास मोड़े पर बैठी क्या करती दिखाई देती है? तो आंसर हो जाएगा सूत काटती। फिफ्टी सिक्स, सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? तो आंसर हो जाएगा सोलह अगस्त उन्नीस सौ चार ईस्वी। फिफ्टी सेवन, बालकृष्ण भट्ट की रचना बातचीत क्या है? तो आंसर हो जाएगा ललित निबंध। फिफ्टी एट, दिनकर जी को किस गद्य पुस्तक पर साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला? तो आंसर हो जाएगा संस्कृति के चार अध्याय। उनसठ नंबर, चंपारण में गांधी जी के चमत्कार की कथा किसने लिखी? तो आंसर हो जाएगा राजेंद्र प्रसाद जी ने। और लास्ट क्वेश्चन आपका है कि भगत सिंह की पहली गिरफ्तारी कब हुई? तो आंसर हो जाएगा वन नाइन टू सिक्स में, यानी कि उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में। तो ये आपके हो गए टॉप सिक्सटी क्वेश्चंस। आप इनकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा। एग्जाम देने से पहले आपको तो बिल्कुल याद हो, याद हो जाना चाहिए। और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिएगा। ओके, धन्यवाद।